नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel Devbhoomi education Uttarakhand में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं परीक्षा से जुड़ी महत्वपूर्ण खबरें। शुरू करते हैं। आज की हेडलाइंस है, जेई AE भर्ती की होगी जांच। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की सहायक अभियंता और अवर सहायक अभियंता भर्ती परीक्षाओं की जांच होगी। इसकी जांच उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा निर्णय लिया गया कि ये एसएसपी हरिद्वार इसकी जांच करेंगे। नेक्स्ट अपडेट है, पेपर लीक में संलिप्त अभ्यर्थी काली सूची में डाले जाएंगे। तो फ्रेंड्स, जो भी पेपर लीक में सभी अभ्यर्थी संलिप्त थे उनको ब्लैक लिस्टेड किया जाएगा। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग द्वारा ये निर्णय लिया गया है। अगली अपडेट है, नष्ट किए जाएंगे वन आरक्षी और पीसीएस के पूर्व में छपे प्रश्न पत्र। वन आरक्षी परीक्षा 2022 और पीसीएस मुख्य परीक्षा 2021 के लिए नए प्रश्न पत्र तैयार किए जा रहे हैं। इन परीक्षाओं के लिए पूर्व में छपे प्रश्न पत्र व प्रश्न बैंक को आयोग ने नष्ट करने का निर्णय लिया है। इसके लिए आयोग के एक सदस्य की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समिति गठित की जाएगी। इस समिति की देखरेख में पुराने प्रश्न पत्रों को नष्ट किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। सभी जो पुराने पेपर बने थे क्वेश्चन बैंक, इसको नष्ट कर दिया जाएगा और नए सिरे से क्वेश्चन बैंक तैयार किए जा रहे हैं और सभी परीक्षाओं में नए क्वेश्चन बैंक के आधार पर परीक्षाएँ आयोजित की जाएंगी। तो काफ़ी गुड न्यूज़ है सभी स्टूडेंट्स के लिए। अगली अपडेट है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग मुख्य परीक्षा के यहाँ पर एडमिट कार्ड डाउनलोड की डेट आ चुकी है, जो 8 फरवरी 2023 से आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग पीसीएस मुख्य परीक्षा की नवीन तिथि 23 फरवरी 2023 से 26 फरवरी को निर्धारित की गई है। तो फ्रेंड्स, आप 8 फरवरी से अपने एडमिट कार्ड उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट अपडेट है, करंट अफेयर के लिए महत्वपूर्ण है फ्रेंड्स ये। मानस खंड पर तैयार की गई उत्तराखंड की झांकी। गणतंत्र दिवस परेड में उत्तराखंड की झांकी के साथ कुमाऊं का पारंपरिक छोलिया नृत्य की प्रस्तुति दिखेगी। इस बार राज्य की झांकी मानस खंड पर तैयार की गई है। तो फ्रेंड, जो इस बार गणतंत्र दिवस है इसमें मानस खंड पर उत्तराखंड की झांकी रहेगी। रक्षा मंत्रालय की ओर से राष्ट्रीय रंगशाला शिविर नई दिल्ली में राज्य के कलाकारों ने पारंपरिक वेशभूषा में सांस्कृतिक कार्यक्रम पेश किए। साथ ही सोलह राज्यों के कलाकारों ने अपने प्रदेश की झांकी के साथ पारंपरिक वेशभूषा में प्रस्तुति दी। सूचना विभाग के संयुक्त निदेशक एवं नोडल अधिकारी के एस चौहान के नेतृत्व में प्रदेश से अठारह कलाकार गणतंत्र दिवस परेड में भाग ले रहे हैं। इस बार झांकी के अग्र और मध्य भाग में कार्बेट नेशनल पार्क में विचरण करते हिरन, बारहसिंगा, घुरल, मोर के अलावा कई पक्षियों, पृष्ठभाग में प्रसिद्ध जागेश्वर मंदिर समूह तथा देवदार के वृक्षों को दिखाया जाएगा। प्रसिद्ध लोक कला ऐपण को भी झांकी के मॉडल में शामिल किया गया। चौहान ने बताया कि कर्तव्य पथ पर इस बार उत्तराखंड की झांकी मानस खंड सबके लिए आकर्षण का केंद्र रहेगी। केदारनाथ और बद्रीनाथ की तर्ज पर कुमाऊं के पौराणिक मंदिरों के लिए सीएम के निर्देश पर मानस खंड मंदिर माला मिशन योजना पर काम किया जा रहा है। परेड के माध्यम से देश विदेश के लोग मानस खंड के साथ ही उत्तराखंड की लोक संस्कृति से भी परिचित होंगे। झांकी का निर्माण smart graph art advertising private के निदेशक सिद्धेश्वर कानूगा द्वारा किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स, इस बार की जो झांकी रहेगी वो मानस खंड पर रहेगी और पिछले बार की जो गणतंत्र दिवस पर झांकी थी वो केदार खंड पे थी।
काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के लिए क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आप इसको नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट अपडेट है, अगले पाँच साल में तेईस हज़ार सात सौ चौबीस सरकारी नौकरियों के अवसर होंगे। राज्य सरकार का खाली पद भरने पर जोर, इस समय विभागों में अठारह हज़ार से पद रिक्त हैं। तो फ्रेंड्स, विभाग सभी विभागों में अठारह हज़ार से अधिक पद यहाँ पर रिक्त हैं और जल्द ही इन पदों पर भर्तियाँ निकाली जाएंगी। और उत्तराखंड लोक सेवा आयोग और अधीनस्थ सेवा आयोग दोनों को अधियाचन यहाँ पर सभी विभागों के थ्रू भेजे जा रहे हैं। अगली अपडेट है, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग का यहाँ पर प्रेस नोट रिलीज किया गया है। आज दिनांक 23 जनवरी 2023 को विभिन्न परीक्षाओं के संबंध में गहन विचार विमर्श करने हेतु उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की विशेष बैठक आहूत की गई, जिसमें लिए गए महत्वपूर्ण निर्णयों से अवगत कराते हुए आयोग के सचिव द्वारा अवगत कराया गया। पहला है, गत दिनों कतिपय समाचार पत्रों में छपी खबरों में AE JE परीक्षाओं के संबंध में सवाल उठाए जा रहे हैं। हाल ही बेरोजगार संघ के पदाधिकारी के साथ आई अभ्यर्थियों के प्रतिनिधि मंडल द्वारा भी एसएसपी हरिद्वार की मौजूदगी में इस वार्ता के दौरान प्रश्नगत परीक्षाओं के प्रति ऐसी आशंकाएं व्यक्त की गई। उक्त के आलोक में हरिद्वार एसएसपी हरिद्वार से इस संबंध में संपूर्ण मामले की गहन जांच करने के लिए अनुरोध किया गया है। उनकी रिपोर्ट के आधार पर उक्त परीक्षाओं के संबंध में अग्रेतर कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये AE JE भर्ती के संबंध में है। नेक्स्ट अपडेट है, आयोग में समस्त गोपनीय अति गोपनीय अनुभागों की सुरक्षा व्यवस्था पुख्ता किए जाने को ध्यान में रखते हुए यह निर्णय लिया गया कि अनुभागों की सिक्योरिटी ऑडिट किए जाने हेतु एक टीम उत्तराखंड लोक सेवा आयोग में भेजने हेतु एडीजे इंटेलिजेंस अनुरोध किया जाए तथा तदनुसार समस्त कार्रवाई संपन्न की जाएगी। तीसरा पॉइंट है, वन आरक्षी परीक्षा 2022 और पीसीएस मुख्य परीक्षा 2021 की शुचिता एवं गोपनीयता सुनिश्चित करने के दृष्टिगत इन परीक्षाओं को चूँकि अब नए प्रश्न पत्रों का निर्माण कराते हुए आयोजित कराए जाने का निर्णय लिया जा चुका है, उक्त के दृष्टिगत इन परीक्षाओं हेतु पूर्व में छपे प्रश्न पत्र व क्वेश्चन बैंक को विनष्ट कराए जाने का बैठक में निर्णय लिया गया। उक्त विनष्टीकरण कार्य आयोग के एक मान्य सदस्य की अध्यक्षता में गठित उच्च स्तरीय समिति की देखरेख में नियमानुसार किया जाना सुनिश्चित किया जाएगा। पॉइंट नंबर फोर है, बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि पटवारी पेपर लीक प्रकरण में संलिप्त अभ्यर्थियों को ब्लैक लिस्टेड किया जाएगा। उत्तराखंड लोक सेवा आयोग इन कैंडिडेट्स को ब्लैक लिस्ट करेगा। नेक्स्ट चौथा पॉइंट है फ्रेंड्स, पांचवा पॉइंट है, समस्त अभ्यर्थियों को आश्वस्त किया गया है कि आयोग के सभी अभ्यर्थियों का हित सर्वोपरि है, जिसके दृष्टिगत परीक्षाओं की निष्पक्षता एवं उत्कृष्टता के साथ संपन्न कराए कराने हेतु सभी आवश्यक सुरक्षा इंतजाम सुनिश्चित किए जाने सभी आवश्यक कार्रवाई की जा रही हैं। विगत दिनों पीसीएस अभ्यर्थी प्रतिनिधिमंडल एवं बेरोजगार संघ के अभ्यर्थियों के साथ वार्ता के दौरान भी उन्हें इस बार से अवगत कराया गया है। तो फ्रेंड्स, ये थे उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की जो बैठक हुई उसमें ये निर्णय लिए गए हैं। सभी पेपर यहाँ पे बिना नष्ट किए जाएंगे और नए सिरे से जो क्वेश्चन बैंक बनेगा और उसी आधार पर परीक्षाएं आयोजित की जाएंगी। अगला अपडेट अपडेट है शिक्षक भर्ती से संबंधित ये अपडेट है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार, प्रदेश में अभी नहीं होगी सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की नई भर्ती। प्रदेश के शिक्षकों की छब्बीस सौ अड़तालीस पदों के लिए होने वाली भर्ती के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एनआईओएस से डीएलएड अभ्यर्थियों के आवेदन पर फिलहाल विचार न करने का आदेश दिया है। इसमें सभी अभी इसमें अभी शिक्षक भर्ती शुरू नहीं होगी। सरकार का मानना है कि जब तक सुप्रीम कोर्ट से मामले का निपटारा नहीं होता है, भर्ती न की जाए। प्रदेश के सरकारी प्राथमिक स्कूलों में सहायक अध्यापकों के छब्बीस सौ अड़तालीस पदों पर भर्ती के लिए विभाग से वर्ष 2020-21 में आवेदन मांगे थे। सरकार की ओर से शुरुआत में राष्ट्रीय मुक्त विद्यालय विद्यालयी शिक्षा संस्थान एन आई ओ एस से 18 महीने का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन का कोर्स करने वाले अभ्यर्थियों को भर्ती करने का निर्णय लिया गया था। यही वजह रहे कि जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान डाइट से डीएलएड एवं बीएड करने वाले अभ्यर्थियों के साथ ही एनआईओएस से डीएलएड करने वाले के लिए भी आवेदन किए गए थे। लेकिन बाद में सरकार की ओर से निर्णय लिया गया कि एनआईओएस से डीएलएड वालों को भी इस भर्ती में शामिल नहीं किया जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये था सुप्रीम कोर्ट की इसमें रोक लग गई है और अभी फिलहाल जो प्राइमरी टीचर की भर्ती नहीं होगी जब तक सुप्रीम कोर्ट का निर्णय नहीं आ, आ जाता। अगली अपडेट है हाईकोर्ट से चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र जारी करने का रोक। फ्रेंड्स, हाईकोर्ट ने यहाँ पे रोक लगा दी है। हाईकोर्ट से राज्य में महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं के जो एएनएम जीएनएम भर्ती थी उसमें 824 पदों की नियुक्ति प्रक्रिया अभी चल रही थी, जिसमें हाईकोर्ट ने इसमें रोक लगा दी है। उक्त नियुक्त उक्त नियुक्ति प्रक्रिया की चुनौती देने वाली याचिका पर सुनवाई के बाद चयनित अभ्यर्थियों की नियुक्ति पत्र जारी करने पर रोक लगा दी है। कोर्ट ने मेडिकल सर्विस चयन बोर्ड के अलावा पिथौरागढ़, अल्मोड़ा, चमोली के सीएमओ की स्थिति स्पष्ट करने के निर्देश दिए हैं। तेईस जनवरी सोमवार को अगली तिथि नियत की गई है। तो फ्रेंड, जो एएनएम जीएनएम भर्ती की अभी काउंसलिंग हुई थी उसकी नियुक्ति प्रक्रिया पर हाईकोर्ट द्वारा रोक लगा दी गई है। टेंडर प्रक्रिया निरस्त करने की मांग वाली याचिका खारिज। तो फ्रेंड्स, ये अपडेट भी यहाँ पे आई है। तो ये नेक्स्ट अपडेट है यहाँ पे। विधानसभा में वर्ष 2016 से पहले के कर्मचारियों को लग सकता है झटका। विधानसभा सचिवालय में बत्तीस पदों पर भर्ती प्रकरण की जांच। गले की हड्डी बनी विधानसभा की पुरानी भर्तियां। महाधिवक्ता के विधिक राय लेने से देने से इनकार के बाद स्पीकर ऋतु खंडूड़ी की उलझन बढ़ी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे उत्तराखंड हाईकोर्ट के महाधिवक्ता एस एन बाबुलकर ने विधानसभा में नियमित हो चुके कर्मचारियों को लेकर विधिक राय देने से इनकार दिया है। मामला हाईकोर्ट में विचाराधीन होने के लिए उन्होंने राय देने से असमर्थता व्यक्त की है। तो फ्रेंड्स, विधानसभा भर्ती जो बैकडोर एंट्री हुई थी 2016 से, यहाँ पे उनकी नौकरी पर भी संकट आ चुका है। अगली अपडेट है, चाचा भतीजे को रिजोर्ट ले गई एसआईटी, दोनों से तीसरे दिन भी पूछताछ, आज चतुर्वेदी की को मिल सकती है रिमांड। पटवारी भर्ती परीक्षा का प्रश्न पत्र लीक के मुख्य आरोपी शिक्षक राजपाल और उसके भतीजे संजीव कुमार को पुलिस कस्टडी रिमांड के तीसरे दिन भी एसआईटी ने पूछताछ की। दोनों आरोपियों को एसआईटी सहारनपुर के बिहारीगढ़ स्थित रिजॉर्ट में ले गई और घटनाक्रम को दोहराते हुए आरोपियों की निशानदेही पर कई महत्वपूर्ण सुराग हाथ लगे हैं, जबकि आरोपी संजीव चतुर्वेदी को भी सोमवार को रिमांड पर लेने की संभावना है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक अजय सिंह की अगुवाई में एसआईटी पेपर लीक प्रकरण में कड़ी से कड़ी जोड़ते हुए जांच को आगे बढ़ा रही है। एसआईटी ने चार दिन के लिए आरोपी शिक्षक राजपाल और उसके रिश्ते के भतीजे संजीव कुमार को पुलिस कस्टडी रिमांड लिया हुआ है। रविवार को रिमांड के तीसरे दिन एसआईटी ने आरोपियों से पूछताछ के साथ घटनाक्रम को दोहराते हुए साक्ष्य एकत्रित किए। तो फ्रेंड 2015 में हुई भर्ती परीक्षा की भी सीबीआई जांच की मांग यहाँ पे प्रीतम सिंह द्वारा की गई है। पत्रकार वार्ता के दौरान कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष ने उठाई मांग। नेक्स्ट अपडेट है, जोशीमठ के युवाओं को मुफ्त पढ़ाएगा ग्राफिक एरा। आपदा पीड़ितों के जख्मों पर मरहम लगाने के लिए ग्राफिक एरा विश्वविद्यालय आगे आया है। Graphic era deemed hill university में आपदा पीड़ित परिवारों के बच्चों को प्रोफेशनल कोर्स में निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये काफ़ी सराहनीय कार्य है ग्राफिक एरा इंस्टीट्यूट द्वारा। तो ये थी फ्रेंड्स आज की मुख्य अपडेट। जो चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो में। नमस्कार।